हाई दोस्तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे राइट ए प्रोग्राम टू प्रिंट नेच्रल नंबर फ्रोम वन टू एन शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो पिलिस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल का एकन दबाना ना भूलें जिसस तरीके से एन तक जाते हैं नेच्रल नंबर उन्हीं को कहते हैं जो वन से स्टार्ट होते हैं अगर आपकी काउंटिंग जीरो से स्टार्ट हो रही है तो वो नेच्रल नंबर नहीं कहलाता है तो चलिए देखते हैं कि कैसे अलग अलग तरीके से हम फाइंड कर सकते हैं message होगा enter any number input function क्या करता है कि string में convert करता है इसी को हम int function की मदद से इसको integer में convert कर देंगे एक print करेंगे message console पे the list of natural number from one to format function का use करेंगे इसके अंदर हम n variable का use करेंगे जो की user input करेंगा whole loop का use करेंगे i in range x से start हो और n plus 1 print function की मदद से i की value को print कर देंगे and keyword का use करेंगे और इसमें space देंगे अब हम इसे run करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारा output आ रहा है enter any number 10 तक print करके दे natural number को enter करेंगे लिस्ट दे दिया है natural number का 1 से 10 तक इसी को आप while loop की मदद से भी कर सकते हैं सबसे पहले हमें initialize करना होगा i की value को 1 से print function के बाद while loop लगाएंगे जिसका range होगा i से start हो less than equal to n जहां तक user print करवाना चाहता है natural number को और इसके बाद हम i की value को एक एक करके increment कर देंगे अब हम इसे run करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारा output आ रहा है enter any number जो print करेंगे 15 तक 15 तक natural number को print करना चाहते हैं enter करेंगे तो आप देखेंगे कि इसने natural number की list को दिखला दिया है जो कि start हो रहा है 1 से और 15 तक क्योंकि 1 से ही start होते है natural number अब हम range के अंदर natural number को हम print करेंगे तो देखते हैं कैसे करते हैं min नाम का एक variable लेते हैं integer function का use करेंगे और input function की मदद से input करवा देंगे user से message pass करेंगे user को enter minimum value enter minimum value इसे को copy करेंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे max कर देंगे और यहाँ पर change कर देंगे message को enter maximum value print function की मदद से एक message print करेंगे the list of natural numbers from minimum range to maximum range dot format function का use करेंगे और इसके अंदर हम pass करेंगे पहले minimum variable maximum variable अब for loop का use करेंगे और ek करके iterate कर देंगे range min max print function की मदद से iq value को print कर देंगे end keyword का use करके number के बीच में space रख लेंगे अब हम इसे run करेंगे तो आप देखेंगे कि output आ रहा हमारा enter minimum number 3 से start of enter maximum number जो कि कहां तक print करेंगे हम 16 तक print करेंगे natural number को enter करेंगे तो आप देखेंगे कि the list of natural number from 3 to 16 तो आप इस तरीके user से input करवा सकते है natural number को within range के अंदर अब हम इसी natural number को print करेंगे function की मदद से तो देखते हैं कैसे करते हैं natural नाम से एक function बनाते हैं इसके अंदर एक parameter लेंगे जो कि n होगा और आप print function की मदद से एक message print करेंगे the list of natural numbers is for loop लगाएंगे i in range जो कि start of 1 से और कहां तक जाए function call करते समय जो user argument पास करें जो हमारा parameter है n नाम से print i जो कि iterator है end keyword का use करेंगे और इनके बीच में space ले लेंगे function को call करेंगे natural और इसके अंदर हम एक argument पास करेंगे जहां तक user natural number का list print करवाना चाहता है जैसे कि हम print करवाएंगे 13 तक अब हम इसे run करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारे console में list print हो गया natural number का ये कैसे work कर रहा है ये function जहां call हुआ है function के definition पे जाएगा और ये बोलेगा कि मेरे पास एक parameter है आप मुझे एक argument दीजिए तो हम यहां पर एक value पास करेंगे argument के form में जो कि इस parameter पे जाएगा print function क्या करेगा message print कर देगा the list of the natural number is और for loop में एक एक करके सभी value को iterate करेगा और print function की मदद से उसे print कर देगा and keyword क्या कर रहा है इन सभी element के बीच में space रख रहा है अगर आपको इस natural number को एकी line print करना है तो कैसे करेंगे तो यहां पर आप simple and keyword का use करेंगे और इस space print कर देगे अब हम इसे run करेंगे तो आप देखेंगे कि इसने एकी line में message के साथ natural number को print कर दिया है इस तरीके से आप इसमें argument change करेंगे natural number की list को print करते जाएंगे जहां तक user चाहता है अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो तो like करें हमाई channel को subscribe करना ना भूले धन्यवाद